हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो सभी लोग? I hope कि सभी अच्छे ही होंगे। आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है वो हम Class 10th Science के बारे में बात करने वाले हैं, क्योंकि आप सभी लोगों को पता ही होगा कि साइंस का पेपर थोड़ा डिफ़िकल्ट आता है, क्योंकि इसमें तीन पोर्शंस रहते हैं, बायोलॉजी, केमिस्ट्री और physics का। तो इसमें लास्ट टाइम आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि आपका नेक्स्ट पेपर भी साइंस होने वाला है। इसमें से आपको कैसे पता चलेगा जो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है, कैसे आप याद कर सकते हो और उसमें से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो क्या है, आज की इस वीडियो में हम लोग आपको यही बताने वाले हैं। इसलिए इस वीडियो को आपने एंड तक ज़रूर देखना है। अगर आप नए हो हमारी इस यूट्यूब चैनल पे, आप हमारी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन ऑन करना। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आप व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर जाके आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेज कर रहे थे कि हमें जो ग्रुप था वो फुल हो गया, तो उसमें हमें एलिजिबल नहीं है कि हम उसमें ज्वाइन हो जाए, तो मैंने न्यू ग्रुप क्रिएट किया है। आपको अगर इंटरेस्ट हो तो आप वो ज्वाइन करके रख सकते हो, ठीक है। चलो जी, अपना जो वीडियो है वो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ, मैंने ये पीडीएफ जो है वो मैंने इस पर पेड रखा था, तो आ, मैंने सोचा कि अब स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम आने वाला है तो मैंने इसको फ्री रखा है अब। तो अब सबसे पहले अगर हम इस साइंस की बात करेंगे, इसमें से आपको मैक्सिमम मार्क्स की अगर हम बात करेंगे, जिसने ये पीडीएफ पढ़ी होगी उसको पता ही होगा। उसमें से अगर मैक्सिमम मार्क्स की बात करेंगे, आप में 80 मार्क्स में रहेगा, इंटरनल में 20। इसमें तीन पोर्शन रहते हैं, physics, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में। अगर physics की बात करेंगे उसमें आपको ट्वेंटी सिक्स मार्क्स है, उसमें फाइव यूनिट्स रहेंगे आपको। केमिस्ट्री में ट्वेंटी सिक्स मार्क्स है, उसमें आपको फाइव यूनिट्स रहेंगे, और बायोलॉजी में ट्वेंटी एट मार्क्स है और सिक्स इसमें यूनिट्स हैं। अगर इसमें आ, बात करेंगे हम बायोलॉजी की, बायोलॉजी की बात करेंगे, अगर आपने अच्छे से पास की तो आपको अगर इसमें दो तीन मार्क्स रह गए तो इंशाल्लाह आप पास हो जाओगे। बायोलॉजी में थोड़ा थोड़ा सा इसमें आपको पास कंपलसरी करना है, क्योंकि इसी से आपको मार्क्स मिलते हैं, ठीक है। अगर सबसे पहले physics की बात करेंगे गाइस, physics में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की अगर हम यहाँ पर आपको बता देंगे, सबसे पहले ये सिलेबस के अकॉर्डिंग मैंने इसमें जो है वो आपके लिए रखा है, ठीक है। आपको सबसे पहले जो यूनिट है हमारा वो physics का यूनिट है, वो है लाइट का। लाइट में आ, कौन कौन से क्वेश्चन इसमें आते हैं, इसमें से आपको आ, सबसे पहले लाइट पता होना चाहिए, लाइट क्या होता है। अब रहा सवाल कि किसी को पता नहीं है कि वो इसने पढ़ा नहीं है लाइट क्या, अगर डिफिनीशन उसकी आ गई तो आप वो डिफिनीशन भी अपने वर्ड्स में लिख सकते हो, तो इसमें एक दो मार्क्स मिल जाएंगे। दूसरा है मैग्निफिकेशन ड्राइव रिलेशन, तो ये भी इसमें थोड़ा सा आपको आ, आ, मतलब कि क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आ सकता है। ग्लास प्रिज्म की अगर बात करेंगे, रेक्टेंगल शेप जो होता है ग्लास थ्रू डायग्राम, वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आपको आ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कनकेव एंड कन्वेक्स लेंस, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कनकेव एंड कन्वेक्स लेंस, ठीक है। उसके बाद है आ, जो हमारा रिफ्रैक्शन है, <clears throat> ठीक है ना, रिफ्रैक्शन जो है उसकी डायग्राम आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। डायग्राम जो कैसी होती है, इसमें रिफ्रैक्शन होती है, लाइट जो है वो आर पार होती है या नहीं, या फिर बाउंसिंग बैक होती है, उसके बारे में थोड़ा सा इसमें पता आपको होना चाहिए। उसके बाद जो लाइट में क्वेश्चन आने वाला है आपको इंडेक्स डिफिनीशन आपको पता होना चाहिए और इंडेक्स ऑफ वाटर रिफ्रैक्शन वो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद पावर ऑफ लेंस डिफिनीशन उसका जो उसकी यूनिट्स है वो इसमें पता होना चाहिए। अब रहा सवाल कि सर इसमें तो आपको आपने सारे क्वेश्चंस ऐड किए हैं तो अब हम कैसे कर सकते हैं। देखो आपको ये क्वेश्चन जो है इसमें से एक न एक, एक ना एक क्वेश्चन ज़रूर एग्जाम में आ जाएगा। अगर फॉर एग्जांपल आपने ये क्वेश्चन पढ़ लिया है कनकेव एंड कन्वेक्स लेंस, लेकिन वहाँ आ गया पावर ऑफ लेंस डिफिनीशन उसकी आ गई, तो आप क्या करोगे, फंस गए, फंसोगे ना उस टाइम। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप सारे क्वेश्चंस पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, ताकि अगर कोई क्वेश्चन इसमें आ जाए तो आप आराम से करो, क्योंकि प्रैक्टिस जब आप उस क्वेश्चन की ज़्यादा करोगे तो उसके बाद आप आराम से देख सकते हो। उसके बाद हम फिजिक्स और केमिस्ट्री की केमिस्ट्री की बात करेंगे तो वो हम आगे देखेंगे। उसके बाद आपको स्फेरिकल मिरर पता होना चाहिए, स्फेरिकल मिरर्स के यूजेस क्या है, ठीक है ना, स्फेरिकल मिरर क्या होता है, उसके यूजेस क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। लेंस फार्मूला जो होता है, अगर कन्वेंशन और एजम्पशन की बात करेंगे वो क्या होता है, मिरर लॉ क्या होता है, डायग्राम की बात करेंगे। उसके बाद प्रिज्म, ग्लास प्रिज्म क्या होता है वो भी इसमें आया है, ट्वेल्व क्वेश्चन नंबर मैंने इसमें इंपॉर्टेंट रखा है। मायोपिया, उसके बाद और एक चैप्टर है हमारा, ठीक है ना, फिजिक्स का, वो है मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया, प्रेसबायोपिया डिफिनीशन। ये तीन जो इसमें डिफेक्ट्स होते हैं आई में, ठीक है, मायोपिया, प्रेसबायोपिया, हाइपर जो शॉर्ट साइटनेस हुई, लॉन्ग साइटनेस, ठीक है ना, आपको ये आपने ये पढ़ा होगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, ये एग्जाम में रोज़ाना पूछते हैं, तो इसको आप ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। और आई जो आई की डायग्राम है, ठीक है ना, थोड़ा सा मुझे बनाना नहीं आएगा, ठीक है, ऐसा ही कुछ, ठीक है, ऐसे आए हैं, <laughs> मैं इसमें थोड़ा सा वीक हूँ डायग्राम में, तो वो आपको बनाना चाहिए डायग्राम आई की, ठीक है। उसके बाद आपको <clears throat> क्वेश्चन एक आ जाएगा, ट्विंकल स्टार ऑफ ट्विंकल जो है वो क्यों होते हैं, ट्विंकल स्टार्स क्यों होते हैं, जब सन सेट होता है रेडिश क्यों होता है, जब सन राइज होता है उसमें मॉर्निंग में वो क्यों आ, मतलब कि उसका कलर जो है वो चेंज क्यों होता है, उसके बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है। Human eye, accommodation of human eye, vision क्या होता है, refraction light with glass glass prism वो पता होना चाहिए। ह्यूमन आई की डायग्राम, उसकी फंक्शंस क्या है वो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ये आप देख सकते हो, इसका आप स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो, ठीक है। ये dispersion of light cause and definition है इसकी। उसके बाद अगर हम देखेंगे ये इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी की अगर हम बात करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक एनर्जी जो है वो होती क्या है, इलेक्ट्रिक पावर क्या होती है, ठीक है, definition of electric electric currents, ठीक है। ये बहुत सारे क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख सकते हो। और उसके जो ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन नंबर है ओम्स लॉ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद अगर हम नीचे जाएंगे गाइस, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन है, मैंने इसमें फिफ्टी क्वेश्चन रखे हैं केमिस्ट्री में, ठीक है। अब इसका स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो, ऐसे मैं रखता हूँ, स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो, ठीक है, आराम से फिर ये क्वेश्चन आप देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखेंगे जो हमारा एक क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो ये है एडवांटेज ऑफ न्यूक्लियर फ्यूल वो क्या होता है, uses of coal and what is solar cooker वो क्या होता है, कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी वो क्या होती है, बायो एनर्जी एक्सप्लेन वो क्या होती है, renewable and non renewable source of energy है वो क्या होती है, क्योंकि ये physics में क्वेश्चन ज़रूर आएंगे। उसके बाद है केमिस्ट्री। केमिस्ट्री में भी 26 पास है, ठीक है, इसमें 26 पास है, आपको पता होना चाहिए, इसमें 26 मार्क्स है, पास नहीं है, 80 में से पेपर है कि 26 पास है मैं साइंस में। सबसे पहले इसमें आ जाए डिकम्पोजिशन किसको कहते हैं। उसके बाद जो है हमारा क्वेश्चन वो है precipitation reaction with examples of exothermic, endothermic and reaction of examples, वो आपको पता होना चाहिए। ऑक्सीडेशन रिडक्शन रिएक्शन है वो क्या होती है, displacement reaction, double displacement reaction वो क्या होती है, एक्सप्लेन कोरोजन रेंसिडिटी एग्जाम्पल्स उसके होने चाहिए, balancing chemical equation and skeletal of examples, redox reaction with examples, ठीक है, Mendeleev's classification of elements and achievements आपको ये पता होना चाहिए। 59 question what is atomic radius, उसके बाद है पीरियोडिक टेबल, उसके बाद है group of periods modern periodic table, उसके बाद है ग्रुप 5 इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, उसके बाद है different between modern periodic table and Mendeleev's periodic table. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 63, ये आपको याद होना चाहिए, इसका स्क्रीनशॉट उठा सकते हो जल्दी जल्दी। उसके बाद है डॉबरनियर्स टेबल, आ, तो उसके बाद 65 valence of an element example, statement of modern period, why noble gas, why noble gas are separate groups, why do elements present groups show similar chemical properties, ठीक है, ये केमिस्ट्री का example, homologous series of examples. उसके बाद है हमारा question diffetropic, allotropy and allotropic form of carbon, describe structure properties of diamond. उसके बाद है हमारा question number structure of properties of diamond, जो डायमंड है उसकी आपको जो शक्ल है या आप कह सकते हो डायग्राम, वो आपको बनानी आती है, उसकी प्रॉपर्टीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना। Mechanism of cleaning of soap आपको पता होना चाहिए, आइसोमरस पेंटीन आपको पता होना चाहिए, डिटर्जेंट्स जो है वो क्या होती है उसके बारे में भी क्वेश्चन आता है। और ये क्वेश्चन जब मैं पढ़ता था 70 ये आया था हमारे difference between soap and detergents वो क्या होता है, अल्कोहल कैसे बनता है वो आपको पता होना चाहिए, physical reaction properties, ethanol, ethanol formula जो है वो होती क्या है आपको ये पता होना चाहिए। इसका आप स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो आराम से। उसके बाद है मेटलिक नॉन मेटलिक का जो आपका जो है वो है मेटलिक और नॉन मेटलिक वो क्या होता है, इसमें से उसकी प्रॉपर्टीज़ बतानी चाहिए। कंपाउंड आइकॉन कंपाउंड है वो क्या होती है, four reaction metals with water वो क्या होती है।
ठीक है। उसके बाद है what do your metal react non metals write with examples, आपको पता होना चाहिए। उसके बाद ये क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, ये आप देख सकते हो, आ, अच्छे से पढ़ सकते हो, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। उसके बाद है लास्ट पोर्शन हमारा बायोलॉजी का, इसमें 28 पास है, सॉरी मैक्सिमम मार्क्स 20 है, ठीक है। ये आपको कंपलसरी पास करनी है। बायोलॉजी ज़्यादा कुछ डिफ़िकल्ट नहीं होती, इसमें से आपको सबसे पहले क्वेश्चन जो आ जाएगा इसमें जो आपको ह्यूमन के बारे में पूछा जाएगा वो है describe the various pathways in which glucose in the oxidized and provide energy in the various organs. उसके बाद है what is component of transport system human being, give the function of this component. उसके बाद है describe the process of human being, draw structure of excretory system, ठीक है। उसके बाद है फूड ट्रांसपोर्ट प्लांट वो कैसे होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर है हमारा डाइजेशन जो होती है वो होती क्या है, उसका आ, उसकी फंक्शन क्या होती है, वो आपको याद करना चाहिए, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डाइजेशन, ठीक है। डाइजेशन अगर आप अच्छे से पढ़ोगे उसमें से अच्छा आ, जो आपको क्वेश्चन कोई भी आ सकता है डाइजेशन में, वो आप फिर आराम से फंक्शंस होती हैं, इसकी टाइप्स क्या होती है, कैसे होता है, ठीक है। ह्यूमन ब्रेन में नेफ्रॉन आपको क्वेश्चन आ जाएगा, उसके स्ट्रक्चर और फंक्शंस आपको क्वेश्चन आ जाएगा। Water and minerals, food transport in plants, वो आपको बहुत पता होना चाहिए। डाइजेस्टिव सिस्टम डायग्राम, उसके बाद respiration, describe the respiratory system in human beings, autotrophic nutrition living organisms, उसके बाद आ जाएगा आपको ऑटोट्रॉपिक, उसके बाद aerobic and anaerobic respiratory system in difference. उसके बाद क्वेश्चन नंबर एक और एक आ जाएगा difference between autotrophic and heterotrophic, वो मैंने बता दिया। उसके बाद आ जाएगा oxygenated deoxygenated blood in mammals and birds, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद है double circulation means of explain its importance in the human being, how it is fat digested in our bodies, why does this process takes place. <clears throat> उसके बाद how does chemical coordination takes place in the plants, reflex action, explain role in the brain of reflection action X, neuron diagram आपको बता बनानी चाहिए, ह्यूमन ब्रेन जो उसके पार्ट्स क्या है, रिफ्लेक्स एक्शन वाक एक्शन क्या होती है, डिफाइन प्लान हार्मोन्स क्या होती है, डिस्क्राइब स्ट्रक्चर ह्यूमन ब्रेन क्या होता है, how do chemical coordination takes place in the animals, what are various components of neuron systems, what happens of the synapse of between two neurons, how do axons promote growth of tendril around the spot, asexual reproduction आपको पता होनी चाहिए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। डीएनए उसकी फंक्शंस क्या होती हैं, फर्टिलाइजेशन क्या होती है, फ्रेगमेंटेशन क्या होती है, ठीक है।
उसके बाद है हमारा और एक पोर्शन वो है ऑर्गेनिजम्स होते क्या है, रिप्रोडक्शन का मतलब क्या होता है, ठीक है, how do is binary fission different from the multi fission क्या होती क्या है, जो और एक हमारा जो मेल रिप्रोडक्शन सिस्टम है या फीमेल रिप्रोडक्शन सिस्टम है उसकी डायग्राम आपको बनानी चाहिए, उसका जो पार्ट होती है वो आपको उसमें आपको थोड़ा सा जो है वो डायग्राम बनानी चाहिए। उसके बाद है role of seminal vesicles the prostate, उसके बाद है वेजिटेशन प्रो प्रोगिटेशन एडवांटेजेस, उसके बाद है डिफाइन पॉलिनेशन, उसके फर्टिलाइजेशन क्या होती है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स वो क्या होती है, advantage of sexual and asexual reproduction. उसके बाद आपको क्वेश्चन आ जाएंगे डिफाइन बडिंग, बडिंग क्या होती है, <clears throat> ठीक है। उसके बाद आपको ट्रेट्स के हो उसके इंडिविजुअल्स के होती है क्या, इनहेरिटेज क्या होती है, उसके बाद इवोल्यूशन क्या होती है, स्टेजेस उसके क्या होते हैं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ठीक है। एक्स एक्सिस से क्या होता है और एक्स वाई से क्या होता है, ठीक है। और उसके बाद फॉसिल फ्यूल्स का मतलब क्या है, उसके एवोल्यूशन कहते होते हैं। उसके बाद इनहेरिटेड ट्रेट्स आपको होमोलॉगस सीरीज और एनालॉगस सीरीज उसका मतलब क्या है, sex of the child determination human beings वो क्या होता है, variation of what their importance, ठीक है। Explain Mendeleev's law deter determines with help of cross, how analogous organs, उसके बाद स्पेडिशन वेरिएशन। उसके बाद आपको आ जाएगा question number sixty six name of the fossil fuels, उसको क्यों क्यों बनाते हैं, उसका मतलब क्या है, करेक्टर फूड वेब इसमें आ जाएगा, फूड चेन इसमें आ जाएगा, ठीक है। और इस आपको फूड चेन के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो ये हैं, ठीक है। इसका आप स्क्रीनशॉट भी उठा सकते हो। और ओजोन लेयर डिप्लीशन वो क्या होता है, इसमें फूड वेब होता क्या है, वेस्टेज डिस्पोजल क्या होता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट सस्टेनेबल मैनेजमेंट क्या होती है, रिन्यूएबल नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स वो क्या होते हैं, ठीक है। इसका आप स्क्रीनशॉट भी आराम से उठा सकते हो। ये पेपर जो है वो Class 10th के लिए है, केमिस्ट्री, Physics और बायोलॉजी का, ठीक है। अब रहा सवाल कि यहाँ पर आप कैसे पास करोगे, क्योंकि आपने कुछ पढ़ा नहीं है, आप कैसे आप अच्छे पेपर करोगे इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो प्रीवियस पेपर्स में क्वेश्चंस रिपीट हो गए हैं वो आपको पढ़नी चाहिए। जो आपने पढ़े हैं वो उसको ज़्यादा से ज़्यादा याद कीजिए, क्योंकि आप एग्ज़ाम में फिर भूलते हो, ठीक है। और जितना हो सके क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। ऑब्जेक्टिव टाइप जो है वो आपको टीचर वहाँ होगा, अगर आपको कन्फ्यूजन है किसी ऑब्जेक्ट टाइप में तो आपको जो वहाँ पर एग्जामिनर होता है, ड्यूटी जिसकी होती है उस टाइम एग्ज़ाम के दौरान, उसको आप बोल सकते हैं एक्सप्लेन कीजिए, वो आपको एक्सप्लेन करके देगा। ये भी एक ज़रिया है आपको पास होने का। दूसरा है कि अगर आपको क्वेश्चन लिखना नहीं आता, सर को बोले हमें एक्सप्लेन कीजिए, उसके बाद आप आराम से वो क्वेश्चन अपने वर्ड्स में लिख सकते हो, क्योंकि साइंस ऐसा सब्जेक्ट है जब आप अच्छे से अपने वर्ड्स में लिखोगे तो आपको मार्क्स जो है वो मिल जाएंगे, ठीक है।
जितने भी स्टूडेंट्स है जिसने अच्छा पढ़ा है, जिसने साइंस में कुछ पढ़ा है, टेन परसेंट पढ़ा है, अगर आपने टेन परसेंट पढ़ा है, फिफ्टीन परसेंट पढ़ा है या फिर हंड्रेड परसेंट पढ़ा है या फिफ्टी परसेंट पढ़ा है, तो नीचे कमेंट कीजिए कि आपने कितना परसेंट पढ़ा है और आपका सब्जेक्ट क्या रहेगा आगे 10th के बाद, उसके बारे में भी बता दीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक शेयर ज़रूर करना। भाई को दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।